दोस्तों, आज हम इस वीडियो में अपने बात करने जा रहे हैं कि प्रेग्नेंट महिलाओं को सोनोग्राफिक टेस्ट पहला कब करवाना चाहिए तथा किस महीने के सोनोग्राफिक टेस्ट में यह पता चल जाता है कि गर्भ में पल रहा बच्चा या भ्रूण लड़का है या वो लड़की। तो दोस्तों, सबसे पहला क्वेश्चन है कि हम सबसे पहला सोनोग्राफी टेस्ट कब कराएं, तो दूसरे त्रिमासिक के स्टार्टिंग मतलब चौथे महीने में, या आप कह सकते हैं तीन महीने दस दिन पे डॉक्टर्स हमेशा पेशेंट्स को अपने बुलाते हैं। जो भी गर्भवती महिलाएं हैं उनको बुलाया जाता है। तीन महीना दस दिन, कोई तीन महीना पंद्रह दिन पे बुलाता है, कुछ कुछ डॉक्टर तीन महीने पे भी बुला लेते हैं। वो उनकी कंडीशन पे डिपेंड करता है कि बच्चे का या भ्रूण का विकास कितना हो चुका है। इससे पहले कोई भी सरकारी या गवर्नमेंट हॉस्पिटल या प्राइवेट हॉस्पिटल में कोई भी डॉक्टर सोनोग्राफिक टेस्ट नहीं करता। जनरली सभी डॉक्टर तीसरे महीने से स्टार्ट करते हैं और साथ ही आपकी मिनरल्स, आयरन, फोलिक एसिड, इन सब चीज़ों की दवाएं भी इसी के साथ ही स्टार्ट होती हैं। दोस्तों, आज का दूसरा पॉइंट है हमारा इस वीडियो का कि लिंग निर्धारण, गर्भ में पला हुआ बच्चा लड़का है या लड़की, ये डॉक्टर बता सकते हैं या नहीं? नहीं दोस्तों, यह कानूनन अपराध है। इंडिया के अंदर कुछ सालों पहले यह एक कानून पारित हुआ है जिसमें गर्भ में पल रहे बच्चे के बारे में केवल आपको राय दी जा सकती है कि वह स्वस्थ है या नहीं, लेकिन आपको ये नहीं बताया जा सकता कि यह लड़का है या लड़की। यह कानून और एक्ट लाने का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कारण केवल यही था कि लड़कियों की संख्याओं में लड़कों के अनुपात में आने वाली कमी के कारण ही यह एक्ट बना, क्योंकि बहुत से लोग लड़कियों का पता चलते ही अबॉर्शन करवा लेते थे, जो कि एक बहुत ही गलत चीज़ है और एक बहुत ही समाज को एक बहुत ही गलत डायरेक्शन में ले जा रही थी। इसीलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इन चीज़ों को रोक लगाई। लेकिन मैं आपको इससे जानने का एक टेक्निक बताता हूँ। कभी-कभी डॉक्टर रिपोर्ट देखने के बाद 50% डॉक्टर आपको एक हिंट देते हैं, वो हिंट आपको समझना होता है। रिपोर्ट देखने के बाद अगर वो कहें कि सब कुछ बहुत अच्छा है, बढ़िया है, बच्चा एकदम बढ़िया है, तो आप ये समझ जाइए कि 50% चांसेस है कि वो ये आपको बताना चाहते हैं कि गर्भ में पला बच्चा आपका लड़का है। और अगर वो कहें कुछ हल्की फुल्की प्रॉब्लम है, थोड़ा सा है, आ, कुछ डायरेक्शन में चेंज है, कुछ डिफेक्ट है, तो आप ये समझ सकते हैं कि शायद वो लड़की होने का आपको एक संदर्भ में बता रहे हैं। दोस्तों, हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी, जानकारियाँ कैसी लगी। कुछ कमेंट हो या कुछ पूछना चाहते हो हमसे तो ज़रूर हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हमसे ज़रूर पूछें। हमारा चैनल है घरेलू नुस्खे, और सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को ना भूलिएगा और सारे नोटिफिकेशंस को प्राप्त करिए। लाइक करें अगर आपको ये अच्छा लगा हो वीडियो। धन्यवाद।